पिछले 72 घंटों में हिजबुल्ला लडाकों ने एक बार फिर इसराइल को दहलाने का दावा किया इस बार हिजबुल्ला फाइटर्स ने इसराइल के सैने ठिकानों पर आत्मगाती ड्रोन से हमला किया है वही वेस बैंक में जोरदार हमला कर रहे इसराइल ने हमास और हिजबुल्ला लड़ाकों के पास इरानी हतियार मिलने का दावा किया है तो क्या इरान भी हिजबुल्ला की तरह युद्ध में आ गया है? देखे रेपॉर्ट इसराइल हमास युद्ध में हिजबुल्ला खुलम खुला हमले कर रहा है हूथी फाइटर चुनोती देकर नेतनियाहू से टकरा रहे हैं लेकिन अब हमास इसराइल के टकराओ में इरान की एंट्री हो चुकी है यानि जिसका डर था वो युद्ध अब शुरू होगा इरान की मिसाइलों का सीधा मुकाबला नेतनियाहू के जंगी जेट करेंगे इरान के हथियारों को घाजा और वेस्ट बैंक में हमास फाइटर धुआधार इस्तिमाल कर रहे हैं इसका दावा इस्रेल ने किया है कि इरान के हथियारों के इस्तिमाल के माइने साफ हैं कि इरान सीधे तोर पर युद्ध में आ चुका है यानि अब युद्ध इस्रेल वर्सेज हमास, हेजबॉला, खुथी और इरान हो चुका है इरान इस्माल हानिया की हत्या का बदला लेने के लिए घाजा में दाखिल होगा या नहीं अभी ये साफ नहीं है मगर इस्रेल को कई फ्रंट पर घेरने का खाम नहीं प्लान शुरू कर चुके हैं जिसमें एरान को जॉर्डन का पूरा साथ मिलने जा रा है वेस्ट बैंक में इस्रेल के हमले के बाद जॉर्डन भढख गया है वजह है इस्रेल के हमले के बाद भारी संक्या में लोगों का जॉर्डन में घुस पैट जॉर्डन वॉर्डर पर अफ्रात अफ्री मचने के बाद गिंग अब्दुल्ला ने आईडियव को वर्निंग दी है लेकिन इस्रेल किसी भी हाल में हमले बंद करने के मूड में नहीं हमास को दोडा दोडा कर मार रहा है इस्रेल आस्मानी धमाके से दुश्मन की धज्यां ओडा रहे हैं नेतन्याहू के सोल्जर अचूक हमले से बचने के लिए हमास फाइटर को कोई ठोर नहीं मिल रही है हमास के गड़ जैनिन में हुए हमले का ये वीडियो है इस्रैली सेना जैनिन के फ्लैश पॉइंट में हमास के लोकल कमांडर को एर स्ट्राइक कर मार गिरा एर स्ट्राइक वक्तर बंद गाड़ी में सबार दो हमास लड़ाकों के सफाय के लिए की गई हलाकि इस्रैली ड्रोन के अटैक के भनक हमास लड़ाकों को लग गई थी जिसके बाद दोनों फाइटर बखतर बंद गाड़ी छोड़ जैनिन के गलियों में दौड लगाने लगे मगर ये भाग दौड कुछी सेकंड बाद खत्म हो गए जब ड्रोन से दागी गई मिसाइल ने हमास के दोनों लडाकों के चीथड़े उड़ा दिये IDF की ग्राउंड फोर्स भी हमास फाइटर पर सटीक हमले अंजाम दे रही है हमास लडाकों के खात्मे के ओपरेशन को IDF कमांडो अब हेलमेट कैमरे में भी कैप्चर कर रहे है ये वीडियो IDF कमांडो के हेलमेट में लगे कैमरे से ली गई है इसरेली सेना ने वेस्ट बैंक में चल रहे ऑपरेशन का ब्योरा इस वीडियो के साथ रिलीज किया है जिसमें इसरेली बॉर्डर पोलिस के जबान, हेलिकॉप्टर, ड्रोन और बखतर बंद गाडियों के तुलक, करम, जेनिम और जॉर्डन घाटी में चापा मार योद्ध को दिखाया गया है इसरेल ने दाबा किया है कि इरान के वेस्ट बैंक में हमास और हिजबुला लड़ाकों को बड़े पैमाने पर हत्यार सप्लाई कर मदद पहुँचा रहा है इसरेली एरफोर्स के हवाई हमले सबसे ज़ादा तबाही मचा रहे है वेस्ट बैंक में दौर्टी गाड़ी को में साइल धमाके से उड़ा कर इसरेल ने बड़ी काम्याभी हासिल की है इस जलती हुई गाड़ी में हमास के टौप कमांडर के साथ चार फाइटर को इसरेल ने धेर करने का दावा किया है आईडियेफ के हवाई हमले के बाद गाड़ी आग में जल कर राक हो गई हमास लड़ाके इस आग में भुन कर खाक में मिल गए हमास लड़ाकों को इसरेल ने ऐसी भायानक मौत दी जिसे देखने वालों की रूख काप गई चैनन और वेस्ट बैंक जैसा हाहकार हमास के हर ठिकाने पर दिखाई दे रहा है तुलकरम को रौंग रहे हैं इसरेल के टैन, बक्तरबंद काफिले हमास के गड़ में इसरेली फोर्स के एंट्री होते ही सारा इलाका धुआ धुआ हो रहा है बारूद अटैक के बाद पहुँच रही आईडिया पल्टन के साथ एम्बोलेंस यहां शवों का धेर समेटने साथ साथ पहुँचती है उधर खान योनुस में इसरेल ने फिलिस्तीनी नागरेकों को वापिस लौट आने की एजासत दे दी है